हेलो नमस्ते, आज हम बनाएंगे Assamese Authentic tenga boror anjja। Tenga means खट्टा, बोर मीन्स पकोड़े और आंजा मीन्स करी। और ये रेसिपी आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और ये आसामीज़ ऑथेंटिक सब्ज़ी है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। I hope आप लोगों को पसंद आएंगे। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बॉल बनाने के लिए, बॉल मीन्स पकौड़े बनाने के लिए हम मसूर दाल लेंगे। एक कप मसूर दाल ले लिया है। इसमें हम एक कप पानी डाल के डिप करके रख देंगे दो घंटे के लिए। दो घंटे के बाद ये देखिए पूरा फूल गया है और ऊपर तक आ गया है। अभी मिक्सी जार में अच्छे से धो के, आ, मसूर दाल को अच्छे से धो के मिक्सी जार में डाल देंगे और डाल के पीस लेंगे। और इसमें डालेंगे तीन चार हरी मिर्च। मिर्च अपने पसंद के अनुसार डालें, जैसे तीखा आपको पसंद है। एक इंच अदरक को काट के डाला है, पाँच छः लहसुन की कलियां और हींग। और इसमें बिना पानी डाले हम पीस लेंगे। ये देखिए हमने पीस लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से है। तो हम एक बाउल में निकाल लेंगे और निकालने के बाद हमें इन्हें अच्छे से फेंट लेना है। अच्छे से हाथ से इस तरह से घुमा घुमा के फेंटना है। इसमें हम बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं, नहीं डालेंगे। तो इस तरह से हम फेंट लेंगे। और इसके बाद इसमें मिलाएंगे हम प्याज। ये मैंने एक प्याज बारीक काट लिया है और इसमें डाल देंगे। और ये डालेंगे हरा धनिया और नमक स्वाद अनुसार। आसामीज़ लोग ज़्यादा मसाला नहीं खाते हैं, फिर भी मैं थोड़ा सा लाल मिर्च डाल रही हूँ। और ये साबुत जीरा और थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए वन फोर टीस्पून। और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स करने के बाद हम पकोड़े बना लेंगे। और ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। बर बनाने के लिए हमने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। और ऑयल जैसे गरम हो जाए थोड़े थोड़े बैटर डाल के हम ये बॉल बना लेंगे, पकोड़े बना लेंगे। और इस तरह से मीडियम फ्लेम में ही हमें ये पकोड़े तलना है।
तो एक साइड से जैसे अच्छे से गोल्डन कलर आ जाएगा तो हम अलत्ते पलटते ये पकोड़े तल लेंगे। ये देखिए, इसमें हमने कोई बेकिंग पाउडर नहीं डाला है, फिर भी ये पकोड़े देखिए कितना फुला फुला बना है और इस तरह से हम निकाल लेंगे। ये देखिए, ये इतना बढ़िया बॉल बन के तैयार है और इसमें कोई बेकिंग पाउडर नहीं है और बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी सॉफ्ट है अंदर से। अभी हम सब्ज़ी बनाएंगे। सब्ज़ी बनाने के लिए वही कढ़ाई यूज़ किया है। इसमें तेल थोड़ा सा कम कर लिया है। तेल जैसे गर्म हो जाए तो हम डाल देंगे पाँच फोरन। पाँच फोरन कितना डालना है और क्वांटिटी सभी डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। और लाल मिर्च डाल देंगे, प्याज डाल देंगे और तेज़पत्ता, इन्हें डाल के अच्छे से भून लेंगे। इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हम अच्छे से इन्हें भूनना है और भूनने के बाद हमें इसमें डालना है टमाटो। टमाटो हमने ग्रेट करके डाला है और ये दो टमाटो मैंने ग्रेट करके डाला है। आप पीस के भी डाल सकते हो, प्यूरी डाल सकते हो, अच्छे से भून लेंगे। और इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद मिक्स करके हम इन्हें कवर करके थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे और कवर करके रख देंगे। ये देखिए, हमारा जो मसाला है ये अच्छे से कुक हो गया है। ये देखिए, साइड से भी ऑयल रिलीज होने लग गया है। अभी हम इसमें ड्राई मसाला डाल देंगे। सबसे पहले हल्दी पाउडर डाला है मैंने और इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया powder, half teaspoon, half teaspoon गरम मसाला और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। और ये कलर के लिए देगी मिर्च डाला है मैंने, कश्मीरी लाल मिर्च जिसे बोलते हैं, मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भून गया है। अभी हम इसमें पानी डालेंगे। पानी में मिक्सी जार में थोड़ा सा पिसा हुआ दाल था, उसी में मिक्स करके दो कप पानी डाल दिया है। और ये थोड़ा सा ग्रेवी को गाढ़ा करेगा, लेकिन ऑथेंटिक तरीके से इसमें आलू डालते हैं तो आलू डाल के कवर करके हम कुक
ग्रेवी को कवर करके हमने तीन से चार मिनट कुक कर लिया है। अच्छा गाढ़ा हो गया है। और इसमें हम अभी डाल देंगे ये जो हमने बॉल बना के रखा है पकोड़े। और पकोड़े डालने के बाद भी हम दो से तीन मिनट इन्हें अच्छे से कुक कर लेंगे। और कुक करने के बाद इसमें हम डालेंगे ये जो
ट्रेडिशनल हमारे इसमें काजी नींबू डालते हैं, लेकिन मैंने यही नींबू डाला है जो आजकल मार्केट में मिलता है। ये दो नींबू का रस डाल के और फिर एक मिनट के लिए हम इन्हें अच्छे से उबाल लेंगे। ये देखिए, बढ़िया Assamese Authentic tenga bora recipe तैयार है। और इसमें डाल देंगे धनिया, हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद गैस बंद कर देंगे और सर्व कर लेंगे।
Assamese Authentic tenga boror anjja ready है और ये इन्हें हम परोसेंगे राइस के साथ, भात के साथ परोसेंगे, लेकिन आप रोटी के साथ भी इसका लुत्फ उठा सकते हो। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.